Welcome back to my YouTube channel. So in this video we are going to learn the more concept of matter and the various concept related to it. So चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक्स और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह के मज़ेदार वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे matter के बारे में, मास के बारे में और volume के बारे में। तो चलिए बारी बारी से हम लोग इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे what is mass, यानी हम लोग सबसे पहले डील करेंगे मास के बारे में, मास क्या होता है और बाकी चीज़ें, बाकी प्रॉपर्टीज़ मास के बारे में क्या होती है उसको देखेंगे। फिर हम लोग देखेंगे volume के बारे में, what is volume, volume क्या होता है उसको बा, उसके बारे में बात करेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे matter के बारे में, matter क्या होता है, what is matter. तो इन तीनों टॉपिक्स को और हम लोग अच्छे से कवर करेंगे। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे मास के बारे में, what is mass. तो अगर मास का डेफिनेशन बात किया जाए, मास होता क्या है, तो देख सकते हैं आप लोग, जैसे मास क्या है, amount of substance contain in a body, amount of substance contain in a body, यानी किसी भी बॉडी के अंदर किसी भी सब्सटेंस का कितना क्वांटिटी, कितना अमाउंट मौजूद है, उसे हम लोग कहेंगे मास। इसको हम लोग देखेंगे पिक्चर के जरिए भी। फिलहाल आप ये डेफिनेशन याद रखें, मास क्या होता है, amount of substance contain in a body, किसी भी बॉडी के अंदर किसी भी सब्सटेंस का कितना अमाउंट प्रेजेंट है उसे हम लोग कहेंगे मास। जैसे हम लोग इंसान की बात करें, ह्यूमन बींग्स का, तो ह्यूमन बींग्स के अंदर क्या होता है, उसके अंदर अमाउंट ऑफ सब्सटेंस क्या क्या है, तो अगर बात करें तो उसके अंदर क्या होता है, पानी होता है, खून होता है, हड्डी होता है, पसली होता है, गुर्दा, कलेजी, फेफड़ा, जो भी समझ सकते हैं आप लोग, तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर मौजूद है, उसके अंदर अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है। तो whatever present in the body which makes the body, from which the body is compose of, यानी जिससे बॉडी बना है, तो सभी पार्टिकल के सब्सटेंस को, अमाउंट को हम लोग कहेंगे मास। तो मास क्या है, amount of substance contain in a body. और आगे बात करें मास के बारे में, तो मास एक स्केलर क्वांटिटी है, इसमें कोई डायरेक्शन वगैरह नहीं होता है, सिर्फ इसमें एक वैल्यू होता है, एक स्केलर क्वांटिटी। और आगे बात करें तो ये हमेशा पॉजिटिव होता है, कभी निगेटिव नहीं होता mass, mass is always positive. और आगे बात करें तो मास का जो एसआई यूनिट होता है, एसआई मतलब असली वाला नाम है ना, असली वाला नाम यानी एसआई यूनिट होता है केजी। और अदर यूनिट का बात करें तो ग्राम होता है, टन होता है, क्विंटल होता है और पाउंड होता है। इन सब के बारे में रिलेशन भी हम लोग आगे के वीडियो में देखेंगे। तो एसआई यूनिट ऑफ मास क्या है, केजी है। और अदर यूनिट का बात करें तो ग्राम, टन, क्विंटल और पाउंड, ये सब अदर यूनिट में आते हैं। और अगर हम देखें मास के बारे में एक फिगर से समझते हैं, तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक बोतल है और इसमें एक पानी है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, अगर इस ग्लास का हम लोग बात करें तो इस ग्लास में अगर देखेंगे तो क्या मास क्या होगा, इसमें जितने भी वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं तो ये सब क्या है, इसका मास है, यानी अमाउंट ऑफ सब्सटेंस इस ग्लास के अंदर क्या है, या फिर गिलास का मास क्या होगा, तो जो भी इसके अंदर पानी है प्लस ये गिलास जिस चीज़ का बना है, तो सभी को अगर हम ऐड कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, उसका मास मिलेगा। सिमिलरली उसी तरह से अगर इस बोतल का बात करें तो इस बोतल में हम देखेंगे तो ये बोतल अगर प्लास्टिक का बना है तो इस प्लास्टिक का जो भी मतलब अमाउंट ऑफ सब्सटेंस होगा प्लस इसके अंदर जो वाटर है प्लस ये ठिप्पी देख रहे हैं, ठिप्पी का जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस होगा यानी पार्टिकल होगा, पूरा ये होल जब हम लोग जोड़ेंगे तो क्या मिल जाएगा इस बोतल का मास। मतलब मास क्या होता है, बॉडी जिस चीज़ से बना है उसके पार्टिकल के अमाउंट को बताता है, ठीक है। आई होप आपको इन दोनों एग्जाम्पल समझ में आया होगा। आगे हम लोग देखते हैं volume के बारे में, व्हाट इज volume. तो volume का डेफिनेशन देखेंगे। volume क्या है, space occupy by an object. Space occupy by an object मतलब कोई भी बॉडी कितना जगह लेता है, कितना जगह छेकता है, उसे हम लोग कहेंगे volume. तो आई होप volume आपको समझ में आया होगा। volume क्या है, space occupy by an object, यानी कोई भी वस्तु, कोई भी ऑब्जेक्ट जितने जगह को छेकता है, जितने जगह को लेता है, उसे हम लोग कहते हैं volume. नॉर्मली हम लोग जब बेंच पे या कहीं भी बैठते हैं तो एक जगह लेके बैठते हैं ना, ऐसा तो नहीं है कि हम लोग बैठ गए ऊपर से आगे कोई बैठ जाता है, तो एक जगह हमारा फिक्स होता है, उस जगह को हम लिए रहते हैं। तो ये जगह जो लेने का प्रॉपर्टी है उसी को कहते हैं हम लोग volume. तो आगे हम लोग देखेंगे volume के बारे में। volume भी एक scalar quantity, like mass volume is also an scalar quantity, it has no direction, कोई डायरेक्शन नहीं होता है। और आगे बात करें तो ये भी पॉजिटिव होता है, मास की तरह इट इज ऑलवेज पॉजिटिव. और आगे बात करें तो इसका एसआई यूनिट जो होता है volume का वो मीटर क्यूब, जिसको कि आप देख सकते हैं मास का एसआई यूनिट क्या है, केजी है। उसी तरह से volume का जो एसआई यूनिट होता है मीटर क्यूब होता है, दैट इज क्यूबिक मीटर। और अदर यूनिट का बात करें तो अदर यूनिट होता है लीटर होता है, मिलीलीटर होता है और सेंटीमीटर क्यूब होता है। इन सभी के बारे में, इन सभी का रिलेशन हम लोग देखेंगे आगे के वीडियो में। तो चलिए एक पिक्चर की मदद से इसको हम लोग समझते हैं, व्हाट इज volume. तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये गिल-, कई गिलास हैं, यानी एक दो तीन चार पाँच, पाँच गिलास है और पांचों गिलास में अगर वाटर का अमाउंट देखेंगे तो अलग-अलग है। तो अगर हम आपसे बात करें volume के बारे में तो volume क्या होता है, कोई भी चीज़ कितना जगह लेता है। तो अगर इसमें फर्स्ट गिलास का बात करेंगे, फर्स्ट गिलास में अगर देखेंगे तो जो वाटर का volume है, वाटर जो स्पेस ऑक्यूपाई किया ये यहाँ तक है, है ना। और सेकंड गिलास में देखेंगे तो वाटर का जो स्पेस ऑक्यूपाई है वो कितना है, यहाँ तक है। और थर्ड ग्लास में देखेंगे तो काफ़ी कम है, यानी लीस्ट अगर अमांग फाइव यानी पांचों का बात करें तो इन पांचों में सबसे लीस्ट जो स्पेस है, जगह लिया हुआ वाटर, वो इसमें है। और सबसे ज़्यादा अगर बात करेंगे तो फोर्थ ग्लास में सबसे ज़्यादा पानी है, यानी सबसे ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई वाटर किसमें क्या है, फोर्थ में है। और फिफ्थ में भी काफ़ी कम है। तो सबसे बात करें लीस्ट volume किसमें होगा पांचों में, तो ये मिडिल ग्लास का होगा, बीच वाले का। और मोस्ट सबसे ज़्यादा volume किसका होगा वाटर का इसमें, तो ये फोर्थ ग्लास में होगा। लेकिन इसका अपोजिट बात करें जिसमें कम, सबसे कम पानी होगा उसमें सबसे ज़्यादा हवा होगा, क्योंकि खाली जगह में हवा आता है। तो सबसे ज़्यादा एयर किसमें होगा, यानी एयर का volume इन पांचों में किसमें सबसे ज़्यादा होगा, तो सबसे ज़्यादा volume होगा मिडिल ग्लास में। तो आई होप आपको volume का कंसेप्ट इस एग्जाम्पल से समझ में आया होगा। volume क्या होता है, कोई भी बॉडी जितना स्पेस ऑक्यूपाई करता है, जगह लेता है, उसे उसका volume कहते हैं। तो आखिर में हम लोग देखेंगे what is matter. तो matter क्या होता है, matter समझेंगे, matter का डेफिनेशन। तो मास समझ गए आप, volume समझ गए, अब इन दोनों को मिला देंगे तो matter बन जाएगा। कैसे, तो what is matter, anything that occupy space and has mass and also offer some resistance. मतलब कोई भी चीज़ जिसके अंदर मास होगा प्लस volume होगा, इन दोनों चीज़ इकट्ठे एक जगह एक बॉडी में पाया जाएगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, Matter कहेंगे। साथ ही साथ जब ये दोनों मिल जाएगा तो बॉडी क्या करेगा, सम रेजिस्टेंस ऑफर करेगा। रेजिस्टेंस मतलब रुकावट लगाएगा। जैसे नॉर्मली हम लोग तो एयर में नहीं महसूस करते हैं, लेकिन जब हम लोग पानी वगैरह में जाएंगे और जब स्विम करते हैं तो एक रुकावट लगता है। नॉर्मली हम जब हवा में हाथ पैर मारेंगे तो नॉर्मली कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब वो पानी में स्विमिंग करते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम होता है, यानी एक रुकावट लगता है, फोर्स लगता है। उसी तरह से अगर कीचड़ में गिर गए तो कीचड़ में तो और ज़्यादा रुकावट लगता है, यानी हाथ पैर चलाने में मुश्किल होता है। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि हम matter के कॉन्टैक्ट में, और matter क्या करता है, रेजिस्टेंस ऑफर करता है। तो I hope आपको समझ में आया होगा। तो इसी तरह वीडियो के लिए चैनल को लाइक्स और सब्सक्राइब करें।